नमस्ते आप सभी को, आपका स्वागत है मेरे किचन में। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आज हम बनाएंगे उबले आलू के चटपटे पकौड़े। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बॉयल्ड आलू लेंगे और इसको छिल लेंगे अच्छे से। अब आप देखिए इसका छिलका उतर चुका है। अब इसको मैश करेंगे और जब आलू अच्छे से मैश हो जाए तो उसमें हल्दी, नमक, लाल मिर्च पाउडर, काला मिर्च, स्प्रिंग ऑनियन, फिर हम इसमें प्याज डालेंगे, गाजर डालेंगे, अदरक डालेंगे, फिर लहसुन डालेंगे और ये सब डालने के बाद इसको अच्छे से मिला लेंगे। देखिए काफ़ी अच्छे से मैश कर लीजिए। जब ये अच्छे से मैश हो जाए तो इसकी टिक्की बना लेंगे। देखिए आलू आलू को अच्छे से गोल गोल करके इसको हल्का हाथ से प्रेस कीजिए और ये देखिए टिक्की तैयार है। अब जितने भी हैं सारे को बना लेंगे अच्छे से। और ये देखिए हमारी टिक्की बन के रेडी हो चुकी है। अब हम अपनी टिक्की को फ्राई करने के लिए बेसन का घोल बनाएंगे। सबसे पहले बेसन लेंगे, उसमें हल्दी, नमक, लाल मिर्च पाउडर डाल करके इसको अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें पानी डालेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे कि अच्छे से मिल जाए। और देखिए ये हमारा बैटर बन के अच्छे से तैयार हो चुका है। अब हम अपने आलू टिक्की को चलेंगे फ्राई करने के लिए। तो चलिए फ्राई करते हैं। पहले कढ़ाई को गर्म करेंगे, उसमें तेल डाल देंगे। फिर जो हमने टिक्की बनाई थी उसको बेसन में डिप करके फिर तेल में डालेंगे। जितनी भी टिक्की बनी हुई थी उसको एक एक करके डालेंगे। देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में। और ये देखिए अब ये फ्राई हो रहा है। और अब आप देख सकते हैं हमारी टिक्की बनके रेडी हो चुकी है, जो कि काफ़ी क्रिस्पी हुई है। ये आलू टिक्की आप काफ़ी कम इंग्रेडिएंट्स में बहुत जल्दी बना सकते हैं। और ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है। अगर आप सभी को मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.